हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं एक बहुत ज़्यादा important and trending topic budget को। वैसे तो आपने कई सारी जगह से पढ़ भी लिया होगा, बट आज हम जिस तरीके से पढ़ेंगे ना तो वो आपके दिमाग में बहुत अच्छे से घुस जाएगा और आप ना भूलोगे नहीं। और उससे रिलेटेड ना हम पहले पॉइंट्स देखेंगे Budget से रिलेटेड, फिर हम क्वेश्चंस की तरफ भी जाएंगे। ओके, सो देखिए, क्योंकि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Budget की, तो निर्मला सीतारमन जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, इन्होंने अपना फिफ्थ Budget पेश किया है। ओके, तो होता क्या है देखिए Budget, तो देखिए Budget ना एक तरीके से हमारा क्या होता है, लेखा जोखा होता है। जो भी आने वाले साल ईयर्स में हम कितना पैसा कमाएंगे, किस तरीके से उसको खर्च करना है, इन सभी की प्लानिंग जो होती है ना, इसी को बस Budget कहा जाता है। ठीक है, इजी वे में आपको ऐसे समझ लेना है किस तरीके से हम पढ़ेंगे कि हम बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। ओके, तो देखिए सबसे पहले ना कुछ टर्म्स आएंगी तो वो हम पहले ही समझ लेंगे ताकि आगे हमें वीडियो में कंफ्यूजन ना हो। फिर हम Budget से रिलेटेड कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न देखेंगे, फिर हम पढ़ेंगे Budget के जो सेवन प्रायोरिटीज़ हैं उसके अंडर जो सेक्टर सेलेक्ट किए गए हैं उसके बारे में पढ़ेंगे, जैसे कि agriculture, health, educational and skill, reaching the last mile. Okay, and इससे तो अभी हम आगे पढ़ेंगे। ओके, एंड फोर्थ हम पढ़ेंगे Budget के इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स, एंड लास्ट में हम देखेंगे एमसीक्यू क्वेश्चंस। ओके, सो देखिए सबसे पहला टर्म आता है हमारा अमृतकाल। क्या है ये अमृतकाल? ओके, सो देखिए अमृतकाल ना इंडिया का फ्रीडम से जो 75 ईयर से 100 ईयर तक का जो टाइम पीरियड है उसे ही अमृतकाल बोला गया है। ओके, यानी कि अमृतकाल को नेक्स्ट 25 साल के लिए बोला जाता है। जितने भी नेक्स्ट 25 साल होंगे उसको क्या कहा गया है, अमृतकाल कहा गया है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि कहीं आप आगे आए और आपको समझ में ना आए कि ये अमृतकाल क्या है, वैसे तो आप लोग को पता ही होगा। दूसरा है देखिए फिस्कल डेफिशिट, जिसको राजकोषीय घाटा कहते हैं। तो ये राजकोषीय घाटा क्या होता है? ओके, सो देखिए the difference between the total revenue and total expenditure of the government, यानी कि गवर्नमेंट ने कितना रेवेन्यू इकट्ठा किया और कितना उसने खर्च कर दिया, उसी का जो डिफरेंस होता है ना वही फिस्कल डेफिशिट कहलाता है, यानी कि राजकोषीय घाटा। और हमेशा ही जो चलती आ रही है काफ़ी टाइम से, इंडिया को ना घाटा ही हो रहा है, it means वो ज़्यादा खर्च कर दे रही है बजाय जितना वो रेवेन्यू इकट्ठा कर रही है। ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखना है। ओके, अब देखिए Budget से रिलेटेड कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है। तो according to article 112 Indian constitution, the union budget of a year is referred to as annual financial statement. Okay, तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे ना Budget से रिलेटेड कोई टर्म नहीं दिया गया है, Budget से रिलेटेड कोई प्रावधान नहीं है, आपको कोई आर्टिकल नहीं मिलेगा, बट एक एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की तरह डिनोट किया जाता है और इसी के थ्रू Budget को पेश किया जाता है। ठीक है, तो ये कौन सा आर्टिकल है जो बताता है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो ये कौन सा आर्टिकल है, 112 है। ठीक है, तो देखिए यहाँ से पहले आपका क्वेश्चन बन गया कि आर्टिकल 112 किससे रिलेटेड है, कैसे आप याद रखेंगे। वैसे तो आप लोग को पता ही होगा, बट अगर आप भूल जाते हैं तो हमें कैसे याद रखना है कि ये एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड है। अब आप यहाँ पर देख रहे हो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात हो रही है, यानी कि पूरा एनुअल, यानी कि एक साल में कितने महीने होते हैं, 12 महीने होते हैं। तो बस ईजिली आप ऐसे रिलेट कर लीजिए, एक साल में 12 महीने, यानी कि आर्टिकल 112 किससे रिलेटेड है, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। जब भी हम अपना पैसा देखते हैं कितनी हमने इनकम की, तो ऑब्वियसली हम एनुअली देखते हैं। ओके, तो एक साल में 12 महीने, तो कौन सा आर्टिकल हो गया, 112 हो गया।
ओके एंड ये जो स्टेटमेंट है ये एक एस्टिमेटेड रिसिप्ट होता है expenditure of government in a financial year का, जो बिगिन होता है first April of the current year and end होता है thirty first March of the following year. ठीक है, तो ये क्या है, एक तरीके का क्या होता है, स्टेटमेंट होता है फाइनेंशियल ईयर का। ओके, अब देखिए आपको एक बात और याद रखना है कि जो फर्स्ट बजट हुआ था इंडिपेंडेंट इंडिया का वो कब प्रेजेंट किया गया था, तो 1947 में। ठीक है, ओके, सो अब हम पढ़ने वाले हैं Union Budget 2023 एंड 24 के इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स को। सो देखिए, यूनियन मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने प्रेजेंट किया है Union Budget 2023 को for the fifth time in a row. Okay, and ये जो एनुअल बजट है of the Republic of India presented each year on the very first day of February by the finance minister of India in parliament. यानी कि जो हमारी निर्मला सीतारमन है फाइनेंस मिनिस्टर, ओके, इन्होंने इस बार का बजट पेश किया है 2023 का एनुअली। ओके, और ये इनका फिफ्थ बजट है और हमेशा जो बजट है ना वो कब पेश किया जाता है, तो फर्स्ट डे ऑफ फेब्रवरी को। ठीक है, कहाँ पे पेश किया, पार्लियामेंट में, right. Financial statement and tax proposal for the fiscal year 2023-24 April 2023 से लेके मार्च 2024। इट मीन्स जो ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट है जिसको हम लोग बजट बोलते हैं, ओके, तो ये कौन से ईयर के लिए पेश किया गया है, तो 2023 और 24 के लिए। ओके, कब से कब तक का, तो अप्रैल 2023 से लेके मार्च 2024 का, right. Okay, and the made in India tablet has replace the traditional bahi khata to represent the budget. अब बही खाता जो है आप ये देख रहे हो ना, यही है बही खाता, तो इसको रिप्लेस कर दिया गया इस बार किससे, एक इंडियन टैबलेट है उसकी मदद से, यानी कि इंडियन टैबलेट पे ही पढ़कर जो निर्मला सीतारमन है उन्होंने पूरा जो बजट है उसको सुनाया, उसको बोला। ओके, जो इकोनॉमिक सर्वे है 2022-23 का was release on thirty first January 2023 को by the chief economic adviser of India V Anantha Nageswaran. Okay, so 2022-23 का थर्टी फर्स्ट जनवरी को एक इकोनॉमिक सर्वे हुआ था, किसके अंडर में, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर के अंडर में, कौन है, वी अनंता नागेश्वरा। तो सबसे पहले तो आपको इनका नाम याद रखना है कि चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर जो है कौन है, तो वी अनंता नागेश्वरन। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया जा सकता है। ओके, तो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर, तो देखिए चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर किसको बनाएंगे, ओके, तो उसी को बनाएंगे ना जो इकोनॉमी की अच्छी अच्छी बातें दे, अच्छे अच्छे आइडियाज दे, ओके, ताकि हमें अनंत टाइम तक हमें फायदा हो, है ना। इंडिया यही तो सोचती है कि ऐसा कुछ बनाया जाए तो अनंत टाइम तक फायदा हो गवर्नमेंट को, अनंत यानी कि अनंता नागेश्वरन। ठीक है, तो ऐसे आपको याद रखना है, ओके, कि चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है, राइट। नेक्स्ट है, अब देखिए this is the first budget in Amrit Kaal. तो ये अमृत काल का पहला बजट है। अमृत काल मैंने आपको बता दिया स्टार्टिंग में। The budget 2023 focuses on 7 priorities which the finance minister call the Saptarishi guiding us through Amrit Kaal. It means 7 चीजों को प्रायोरिटी दी गई है जो अनाउंस किया है फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने, ठीक है, अमृत काल के टाइम के पीरियड में। अब ये 5 जो सप्तऋषि जिनको कहा गया है ये क्या-क्या चीजें हैं, किस पे फोकस किया गया है, तो देखिए इंक्लूसिव डेवलपमेंट में, reaching last mile, infrastructure and investment, unleashing potential, green growth, youth power, financial sector.
इंक्लूसिव ग्रोथ यानी कि समावेशी विकास, तो यानी कि हर तरीके का डेवलपमेंट को इंक्लूड किया गया है, चाहे वो एजुकेशनल से रिलेटेड डेवलपमेंट हो, चाहे एग्रीकल्चर में हो, चाहे टेक्नोलॉजी में हो। ओके, तो ओवरऑल हर डेवलपमेंट की बात की गई है। किसके अंडर में है ये? सप्तऋषि बोला गया है इन सातों प्रायोरिटीज़ को। ओके, सो यहाँ पर भी आप देख सकते हो सप्तऋषि यानी कि seven priorities, inclusive development, reaching the last mile, youth power, financial sector, green growth, unpleasing potential, infrastructure and investment. Okay, और ये किसके टाइम पीरियड के बीच में है? तो इसको क्या कहा गया? अमृत काल। तो अमृत काल का ये पहला Budget है। ओके, तो ये बात ना आपको ध्यान रखनी है। अब नेक्स्ट देखिए कि कुछ हाईलाइट्स हैं किससे रिलेटेड, इनकम टैक्स स्लैब से रिलेटेड जो Budget 2023 में पेश किया गया है। क्या है new income tax slab under new tax regime? तो देखिए जिसका रुपीस तीन लाख की इनकम होगी ना तो उसको कोई भी टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा। ओके, तीन लाख से छः लाख अगर किसी की इनकम है तो वो फाइव परसेंट टैक्स पे करेगा and six lakh and nine lakh के बीच में अगर इनकम है तो वो टेन परसेंट पे करेगा and nine lakh and twelve lakh के बीच में है तो fifteen percent and twelve lakh and rupees fifteen lakh के बीच में है उसकी इनकम तो ट्वेंटी परसेंट और ऐसे ही फिफ्टीन लाख के ऊपर अगर जाएगा तो थर्टी परसेंट। ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। और एक पॉइंट इसमें आपको बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है, इस टैक्स स्लैब का न्यू बात ये है कि देखिए जिसकी भी अर्निंग बिलो सेवन लाख रहेगी ना तो उसको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा, ये न्यू जो टैक्स स्लैब है इसके अकॉर्डिंग। ओके, अब हम इसे कैसे याद रखेंगे कि तीन से छः लाख के बीच में पाँच परसेंट है, मे बी यहाँ से भी आपका क्वेश्चन पूछ ले। तो देखिए बहुत ईजी है, आप देख लो ना यहाँ पे तो थ्री की टेबल चल रही है, थ्री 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 टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। और यहाँ पर भी आप देखो तीन से छः, छः से नौ, नौ से बारह, बारह से पंद्रह, पाँच पाँच परसेंट इंक्रीज होता जा रहा है, तो बस पाँच दस पंद्रह बीस तीस। ओके, इसलिए ऐसे याद हो जाएगा आपको। और ये पॉइंट आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि कितने लाख के नीचे जो इनकम होगी ना तो उसमें आपको जीरो टैक्स पे करना पड़ेगा न्यू टैक्स स्लैब Budget 2023 के अकॉर्डिंग। ओके, तो इसका उल्टा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है कि अगर इनकम या अर्निंग सेवन लाख से कम होगी तो हमें जीरो टैक्स पे करना पड़ेगा। ठीक है, 2023-24 का जो ये Budget है ना तो इसको एक पॉजिटिव की तरह लेते हुए गवर्नमेंट ने क्या कहा है कि उनका जो फिजिकल डेफिशिट है ना तो वो कम करने की कोशिश करेंगे कंपेरिजन टू प्रीवियस ईयर। तो प्रीवियस ईयर में देखिए सिक्स पॉइंट फोर परसेंट था फिस्कल डेफिशिएंट, मैंने आपको बताया था, मतलब क्या हो गया कि गवर्नमेंट को ना इतना घाटा हो गया, इतना उसने पैसे लगा दिए जितना कि उसको मिला नहीं। ओके, और 5.9% रखा गया है इस बार का लक्ष्य कि हाँ इस बार हम अपना जो फिजिकल डेफिशिएंट है ना इसको 5.9% करने की कोशिश करेंगे। ओके, तो पॉजिटिव की तरह इस Budget को लिया गया है कि हम इतना अचीव करेंगे, यानी कि पहले 6.5% इनको घाटा हुआ था, अब 5.9% का इन्होंने सोचा है। ठीक है, तो ये इनका एक आइडिया, यानी कि ये इन्होंने बताया है कि हम इतना करने की कोशिश करेंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। ओके, कितना 5.9%, ये क्वेश्चन एग्जैक्ट आपके पेपर में पूछा जा सकता है, तो 5.9%। ओके, चार बार आप बोलना 5.9%, 5.9% याद हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है आप देखिए, ओके, तो देखिए पुराना जो टैक्स स्लैब था, नया जो टैक्स स्लैब है, तो इसमें आप कंपैरिजन कर सकते हैं। ये मैंने न्यूज़पेपर से ही उठाया है डायरेक्ट। ओके, तो देखिए पुराना टैक्स स्लैब में ना तो जीरो से अगर ढाई लाख रुपए जो थे ना तो उस पर आपको जीरो परसेंट जो था टैक्स देना पड़ता था। तो इसी तरीके से ना पूरा एनालिटिक्स यहाँ पर देख सकते हैं। अब नेक्स्ट है देखिए एग्रीकल्चर। तो अभी हमने जो सप्तऋषि पढ़ा था, जो सेवन प्रायोरिटीज थी ना, तो उसके अंडर भी जो भी एरियाज को लिया गया है, सेक्टर को लिया गया है इंपॉर्टेंट, क्या क्या उसमें काम किए गए हैं, क्या क्या उसमें टारगेट रखा गया है, इसे हम पढ़ने वाले हैं। तो देखिए horticulture clean plant programme to be launch. Okay, horticulture के लिए क्लीन प्लांट प्रोग्राम लॉन्च किया जाएगा। Rupees twenty lakh crore credit targeting dairy, animal husbandry and fishery sector, यानी कि जितनी भी डेयरी होंगी, एनिमल हस्बेंड्री होगा, फिशरीज सेक्टर जो होंगे, उसके लिए 20 लाख रुपए का प्रावधान रखा गया है, यानी कि 20 लाख रुपए का क्रेडिट दिया जाएगा उस सेक्टर को। And to make India a global hub for millet, Shri Anna start किया जाएगा। To support I I M R Hyderabad to promote research in the field. Okay, increase storage capacity और एग्रीकल्चर में स्टोरेज कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए भी काम किया जाएगा। ओके, और श्री अन्ना के लिए किया जाएगा जो रिलेटेड है माइलेट्स यानी कि बाजरा से। ओके, और देखिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको ये भी याद रखना है कि यूनाइटेड नेशन ने 2023 को माइलेट ईयर यानी कि बाजरा वर्ष घोषित किया है। ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। इससे देखिए हमारा हेल्थ से रिलेटेड, और हेल्थ में 157 न्यू नर्सिंग कॉलेजेस बनाए जाएंगे। कितने बनाए जाएंगे? 157। Okay, sickle cell anaemia elimination programme को लॉन्च किया जाएगा। अब देखिए सिकल सेल एनीमिया यानी कि जब एनीमिया की कमी हो गई तो आप देख रहे हो सिकल जैसे हंसी आप जानते हैं, तो उसी शेप का देखिए ये जो ब्लड सेल है हो गया है। ओके, तो आपको ध्यान रखना है कि sickle cell anaemia elimination programme भी लॉन्च किया जाएगा। Okay, new programme to increase pharmaceutical research, अब कई सारे न्यू प्रोग्राम भी लॉन्च किए जाएंगे जिसमें रिसर्च वगैरह की जाएगी। ओके, आईसीएमआर लैब बनाए जाएंगे, increase PPP based medical research. Okay, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है आप एजुकेशन एंड स्किल, यानी कि एजुकेशन एंड स्किल को बढ़ाने के लिए क्या काम किए हैं गवर्नमेंट ने, क्या टारगेट लिए हैं। सो नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी को ये लॉन्च करेंगे। अब देखिए जो बच्चे सही से, अ, उनके पास एजुकेशन नहीं पहुंच पाती, सही से वो बुक वगैरह नहीं खरीद पाते, तो उन बच्चों के लिए नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी बनाया जाएगा ताकि वो फ़ोन वगैरह या डिजिटली पढ़ सके अगर उनके पास ऑफलाइन अवेलेबल नहीं है तो। ओके, तो ये सोच के नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी जो है ये लॉन्च की गई है। टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है इसको रीमैप्ड किया जाएगा। Okay, so teacher training programme जो है इसको लॉन्च किया जाएगा। Physical libraries at ward level and panchayat level by state government. Okay, तो स्टेट गवर्नमेंट क्या काम करेगी, फिजिकल लाइब्रेरीज जो है वार्ड लेवल पे एंड पंचायत लेवल पे लेके आएगी। ठीक है, तो ये बात आपको इसमें सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है कि नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी जो है ये भी गवर्नमेंट लॉन्च करेगी, जो किसके अंडर में, एजुकेशन एंड स्किल में। ओके, सो ध्यान रखना है आपको। ओके, नेक्स्ट आप देखिए रीचिंग द लास्ट मील। अब रीचिंग द लास्ट मील में क्या इन्होंने टारगेट रखा है कि प्रधानमंत्री पीवीटीजी यानी कि particularly vulnerable tribal group development mission जो है इसको ये लॉन्च करेगी।
Financial assistance to Karnataka for micro irrigation in drought prone area, यानी कि कर्नाटक के जितने भी फाइनेंशियल जो एरियाज है जिनको हेल्प चाहिए, ओके, जहाँ पर सूखा पड़ गया है तो वहाँ पर भी ये हेल्प की जाएगी, सूक्ष्म यानी कि माइक्रो इरिगेशन जो है वहाँ पर दिया जाएगा। ओके, नेक्स्ट है एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल जो है, यानी कि एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल जहाँ पे बच्चे रह सकते हैं, रेसिडेंशियल का मतलब हो गया न्यू टीचर जो है वहाँ पे अपॉइंट किए जाएंगे, उनका रिक्रूटमेंट किया जाएगा। ओके, सो एकलव्य मॉडल जो रेसिडेंशियल स्कूल है ना तो उसमें न्यू टीचर्स को भी इंक्लूड किया जाएगा। ओके, तो आपको ध्यान रखना है कि प्रधानमंत्री पीवीटीजी जो एक वनरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के लिए है, एक मिशन है, इसको लॉन्च किया जाएगा। फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाएगा कर्नाटका को। एकलव्य मॉडल जो रेसिडेंशियल स्कूल्स हैं तो इसमें न्यू टीचर्स को अपॉइंट किया जाएगा। ठीक है, तो ये टारगेट रखा है रीचिंग द लास्ट मील पे, इंपॉर्टेंट। ओके, अब देखिए infrastructure एंड इन्वेस्टमेंट में क्या काम किया है कि इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा होगा, इसमें क्या इन्वेस्टमेंट किया है, तो capital investment are to be increase to rupees ten lakh crore. Okay, तो इसमें कितना जो गवर्नमेंट है इन्वेस्ट करने वाली है इंफ्रास्ट्रक्चर में, तो दस लाख करोड़। ओके, अब देखिए to incentivize infrastructure investment the fifty year interest free loan scheme to the state government is to continue. अब देखिए fifty year interest free loan जो है इस स्कीम के तहत जो स्टेट गवर्नमेंट को देने वाली है government, central government, okay, investment के लिए यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, रेलवेज को और बढ़ाने के लिए कितना इस पे खर्च किया जाएगा, तो रुपीज़ टू पॉइंट फोर लाख करोड़। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से आपको ध्यान रखना है कि कैसे हम रेलवे का याद रखेंगे। तो देखिए रेलवे की जो, रेलवे से हमारे दिमाग में सबसे पहले क्या आता है, रेल आता है, यानी कि ट्रेन आती है, है ना। रेलवे सुनते ही दिमाग में सबसे पहले ट्रेन ही आता है। तो ट्रेन तो देखिए ट्रेन में ना कोई दो चार लोग तो बैठ के जाते ही नहीं है, यानी कि रेल की ट्रेन में सिर्फ दो चार लोग तो जाएंगे नहीं, तो दो चार लोग नहीं जाएंगे। सो टू पॉइंट फोर लाख करोड़ जो है एलोकेटेड किया गया है किसके लिए, रेलवेज के लिए। ठीक है, सो ध्यान रखना है आपको ऐसे। And urban infrastructure to be boosted in tier two and tier three cities में through UIDF urban infrastructure development fund. Okay, so देखिए tier two and tier three जो सिटीज़ हैं इनको और डेवलप करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के थ्रू इस पे भी काम किया जाएगा, इस पे भी इन्वेस्ट किया जाएगा अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर पे। ओके, सो ध्यान रखना है आपको कि इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट के लिए कितना है, दस लाख करोड़। ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है देखिए ग्रीन ग्रोथ। अब हम देखने वाले हैं ग्रीन ग्रोथ में इंडिया क्या काम करने वाली है, यानी कि गवर्नमेंट। सो देखिए PM Pranam to be launch to be establish under Gobardhan scheme. तो पीएम प्रणम जो है इसको लॉन्च किया जाएगा गोवर्धन स्कीम के तहत। अब ये गोवर्धन स्कीम क्या है, तो देखिए ये फोकसेस करता है on managing and converting cattle dung को एंड सॉलिड वेस्ट को किसमें, फर्म में इनटू कंपोजिट एंड बायोगैस में। ओके, तो ये है हमारी Govardhan scheme. Green credit programme जो है इसको लॉन्च किया जाएगा। मिष्टी जो एक मैंग्रोव इनिशिएटिव है for shore line habits and tangible incomes to be launch. Okay, the following will be promoted, और कुछ चीज़ों को प्रमोट किया जाएगा जैसे कि बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम को, कोस्टल शिपिंग को, जो एनर्जी एफिशिएंट ट्रांसपोर्टेशन होगा, funds to replace old polluting government vehicles. Okay, so देखिए फंड्स लगाए जाएंगे जितने भी ओल्ड गवर्नमेंट के जो व्हीकल्स हैं उनको चेंज करने के लिए, ठीक है, उनको रिप्लेस किया जाएगा। तो ये ग्रीन ग्रोथ पे काम किए जाएंगे, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आप देखिए यूथ, तो यूथ से रिलेटेड क्या काम करने वाली है गवर्नमेंट, ओके, तो यूथ के स्किल्स को बढ़ाने के लिए, ओके, या उनके ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए क्या क्या काम करेगी, तो P M K V Y four जो है इसको लॉन्च करने वाली है। तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, पचास टूरिस्ट स्पॉट्स भी बनाए जाएंगे, ठीक है, तो पचास टूरिस्ट स्पॉट्स भी बनाए जाएंगे। यूनिटी मॉल्स जो है to be setup by states to promote the one district one product. अब वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए छोटे छोटे यूनिटी मॉल्स भी बनाए जाएंगे, ओके, स्टेट्स के थ्रू, राइट। फाइनेंस में देखिए तो credit guarantee scheme for MSME, जिसपे दो लाख रुपए जो है ये खर्च किया जाएगा। तो क्रेडिट गारंटी स्कीम किसके लिए, MSME, micro small and medium enterprises के लिए। महिला सम्मान बचत पात्र जो है ये भी लॉन्च किया जाएगा। One time small saving scheme, जो एक one time small saving scheme है, कौन सी, महिला सम्मान बचत पात्र। Increase the maximum deposit limit of senior citizen saving scheme to rupees thirty lakh before it was rupees fifteen lakh. तो देखिए जो भी सीनियर सिटीजन्स है ना, तो उनकी जो सेविंग स्कीम है उसको पंद्रह लाख रुपए से कितना बढ़ा दिया गया है, तो तीस लाख रुपए बढ़ा दिया गया है। तो ओवरऑल आपको ध्यान रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन सा है इसमें, ओके, कि क्रेडिट गारंटी स्कीम जो है micro small and medium enterprises के लिए कितने खर्च किए जाएंगे, दो लाख करोड़, ओके। और सेविंग स्कीम जो है सीनियर सिटीजन की पंद्रह से तीस कर दी, यानी कि दो गुना कर दी, ठीक है, कितनी कर दी, पंद्रह से तीस, राइट। तो ये बात आपको ध्यान रखना है, पंद्रह से तीस लाख रुपए, ओके। सो देखिए funds allocated in lakh crore rupees में किसके लिए कितना फंड एलोकेटेड किया गया है इसको हम देख लेते हैं। तो देखिए डिफेंस मिनिस्ट्री में मिलेगा five point nine four, road and highway ministry में टू पॉइंट सेवन, रेलवेज में टू पॉइंट फोर वन जो है लगाया जाएगा, consumer affair and food republic distribution में two point zero six, home affair में one point nine six, chemical and fertiliser में one point seven eight, agriculture and farmer welfare में वन पॉइंट टू फाइव, कम्युनिकेशन में वन पॉइंट टू थ्री। अब देखिए हमें इसमें इंपॉर्टेंट क्या क्या याद रखना है, हमें सबसे पहले डिफेंस मिनिस्ट्री का ध्यान रखना है क्योंकि सबसे ज़्यादा डिफेंस में खर्चा किया जाएगा, ओके। हमें याद रखना है रेलवेज का, ओके, हमें याद रखना है एग्रीकल्चर एंड वेलफेयर का, ठीक है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट ना हमें बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, ओके। सो देखिए डिफेंस मिनिस्ट्री में फाइव पॉइंट नाइन फोर लिखा है। अब आप देखिए डिफेंस हम किसी का कैसे करेंगे, डिफेंस क्यों किया जाता है, ताकि इंडिया में कोई भी टेररिस्ट ना आए। तो कोई भी टेररिस्ट ना आए यानी कि नो, किसी भी टेररिस्ट का ना एंटर करना अलाउ नहीं है, इसलिए डिफेंस को मजबूत किया जाता है, ठीक है। नो, तो देखिए नो कैसे होगा, नो आप कैसे करोगे, जब तक आप फाइव और फोर को ऐड नहीं करोगे तो नो कैसे करोगे, है ना। तो बस हमें ऐसे रिलेट करना है कि डिफेंस क्यों बनाई जाती है, ताकि टेररिस्ट की एंट्री बिल्कुल नो हो जाए। तो नो कैसे बनेगा, फाइव और फोर से, ठीक है। तो फाइव और फोर और नाइन को आप बीच में घुसा दो, तो five point nine four lakh crore rupees जो है डिफेंस मिनिस्ट्री पे खर्च किया जाएगा, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ओके। अब रेलवेज का देखिए मैंने आपको पहले ही बता दिया कि रेलवे, रेलवेज का हमें कैसे याद रखना है कि रेलवे की यानी कि ट्रेन, और ट्रेन में सिर्फ दो चार लोग तो जाते नहीं है, तो दो चार यानी कि टू पॉइंट फोर वन यानी कि टू पॉइंट फोर लाख करोड़ रुपीज़ जो है रेलवे पे खर्च किया जाएगा। ओके, अब आप यहाँ पर देखिए, ओके, तो देखिए केमिकल एंड फर्टिलाइजर का भी आपको ध्यान रखना है, ये भी पूछा जा सकता है आपसे। ओके, तो देखिए 1.78 ये कैसे याद रखना है, तो थोड़ा सा हम अप्रॉक्स करके याद रखेंगे। तो देखिए केमिकल एंड फर्टिलाइजर की बात हो रही है, तो जितने भी केमिकल्स होते हैं, फर्टिलाइज होता है, तो ये क्या होता है ना, हमारे लिए डेंजर होते हैं, यानी कि खतरा। तो खतरा होते हैं तो खतरा यानी कि क्या हो जाएगा 17। ओके, तो देखिए 17% तो होगा नहीं, आई मीन 17 लाख करोड़ तो होगा नहीं, तो 1.7 ही होगा, तो 1.7। ओके, तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। अगला है देखिए एग्रीकल्चर एंड फार्मर पे, तो देखिए जितने भी फार्मर्स होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, है ना, इतनी ज़्यादा मेहनत करते हैं बट फिर भी उनको इनकम ना ज़्यादा नहीं होती है। तो बस हमें कैसे याद रखना है ना कि फार्मर इतनी मेहनत करता है और बस उसको कितना फ़ायदा होता है, एक चौथाई फ़ायदा होता है, सिर्फ वन बाई फोर फ़ायदा होता है। तो वन बाई फोर मतलब क्या हो गया, ट्वेंटी फाइव परसेंट। ओके, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी कि एक फार्मर को ना सिर्फ वन बाई फोर फ़ायदा होता है, यानी कि सिर्फ पच्चीस, तो एक पच्चीस तो वन पॉइंट टू फाइव। ठीक है, इस तरीके से रेट करके ना आप इसको याद कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट देखिए funds allocated for major schemes in crore rupees में, तो जल जीवन मिशन के लिए सेवेंटी थाउजेंड, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के लिए one two five zero crore rupees, okay, Eklavya model residential school के लिए five nine four three, Pradhan Mantri Awas Yojana seventy nine thousand five hundred ninety crore rupees and FAME यानी कि faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicles के लिए five one seven two, okay, and north east के special infrastructure and development scheme पे कितना खर्च किया जाएगा, टू फोर नाइन वन। हमें किसका याद रखना है, जल शक्ति मिशन का, यानी कि जल जीवन मिशन का। ओके, कैसे हम याद रखेंगे, तो देखिए जल जीवन मिशन लिखा है यहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड, देखिए जल लिखा है तो जल से देखिए क्या बनता है, जल से बनता है टी, यानी कि सेवेंटी, जल से क्या बनता है टी, यानी कि seventy, so seventy thousand crore rupees. Okay, so किसमें खर्च किया जाएगा, जल जीवन मिशन के लिए। सो नेक्स्ट है देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना सेवेंटी नाइन थाउजेंड से हम कैसे याद रखेंगे, तो देखिए प्रधानमंत्री अगर आवास देंगे किसी को, रहने की जगह देंगे, तो ऑब्वियसली उसकी लाइफ थोड़ी बढ़ जाएगी ना, उसको थोड़ी सी प्रॉपर सुविधाएं मिलेंगी तो लाइफ उसकी अच्छी हो जाएगी। तो देखिए कम से कम वो कितना जी जाएगा, तो देखिए अस्सी साल तो जी ही जाएगा। तो बस आपको याद रखना है ना कि आवास अच्छा मिल जाएगा तो अस्सी साल जी जाएगा। तो थोड़ा सा बस आपको यहाँ पे याद रखना है कि प्रॉपर अस्सी नहीं है, सेवेंटी नाइन है, है ना, तो उनासी अस्सी तो जी जाएगा। अब सेवेंटी नाइन को ना हिंदी में क्या बोलते हैं, उनासी, ओके, उनासी बोलते हैं आई थिंक, तो उनासी अस्सी, ओके, सो उनासी अस्सी यानी कि सेवेंटी नाइन, ओके। तो इस तरीके से रिलेट करना है आपको कि प्रधानमंत्री अगर किसी को आवाज़ दे देंगे तो ऑब्वियसली उसकी लाइफ थोड़ी बढ़ जाएगी। अगर वो साठ साल जीने वाला है तो आराम से सेवेंटी नाइन अस्सी तो जी लेगा, ठीक है। तो सेवेंटी नाइन थाउजेंड थोड़ा सा अप्रॉक्स में करके आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख रहे होगे ना कि मैंने ये पैन कार्ड बनाया हुआ है, ओके, पैन कार्ड का पिक्चर लगाया है, क्यों लगाया है, तो देखिए जो गवर्नमेंट है ना इसने प्रपोज किया है to use permanent account number as a common identifier for all business establishment using digital system of various government agencies. यानी कि सरकार ने ये कहा है ना कि विभिन्न जितनी भी गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं और जो भी डिजिटल सिस्टम है ना वहाँ पर अब किसका उपयोग करा जाएगा, तो देखिए व्यावसायिक तौर पे किसका उपयोग किया जाएगा पहचानकर्ता के रूप में, सो पैन कार्ड का, ठीक है। तो अब पैन कार्ड का ज़्यादा अहमियत दे दी है, पहले आधार वगैरह ज़्यादा था, अब पैन कार्ड का ना उपयोग करने का प्रस्ताव दिया है कि अब पैन कार्ड का यूज किया जाएगा। तो देखिए इससे फ़ायदा क्या होगा कि आपकी केवाईसी में ना थोड़ी सी हेल्प मिलेगी, ईजिली हो जाएगा। ओके, सो ध्यान रखना है आपको पैन कार्ड से रिलेटेड ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट को। ओके, सो देखिए अब हम चलते हैं क्वेश्चंस पे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है देखिए, union finance minister Nirmala Sitharaman is presenting the union budget 2023 for the dash time in a row. तो केंद्रीय वित्त मंत्री जो है निर्मला सीतारमन केंद्रीय बजट 2023 लगातार कितनी बार पेश कर रही हैं? तो कितनी बार पेश कर रही हैं? तो पांचवी बार कर रही हैं, यानी कि फिफ्थ हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the budget 2023 focuses on dash priority which the finance minister call the Saptarishi guiding us through Amrit Kaal. तो बजट 2023 प्राथमिकताओं पर केंद्रित है जिसे वित्त मंत्री ने अमृत काल के माध्यम से हमारा मार्गदर्शन करने वाले सप्तऋषि कहा है। ओके, सो कितनी इसमें सप्तऋषि थी? तो सप्त से समझ में आ रहा है सेवन, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। ओके, क्वेश्चन को आपको थोड़ा सा सोचना है क्या हो सकता है, वीडियो को आप पॉज करके देख सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन देखिए, when was the first union budget of India presented. तो इंडिया का पहला Union Budget कब प्रेजेंट किया गया था? तो कब प्रेजेंट किया गया था? 1947 में। Okay, so option A is the correct answer. Okay, so देखिए फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर जो थे इंडिपेंडेंट इंडिया के कौन थे? तो आर के शनमुखम चेट्टी जो थे, इन्होंने प्रेजेंट किया था first union budget of India on 26 नवंबर 1947 को। फर्स्ट मिनी बजट जो है ये प्रेजेंट किया था टी टी कृष्णमूर्ति ने नवंबर 30 को 1956 को। ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है देखिए, what is the current year's economic growth rate is estimated at the union budget 2023। तो देखिए जो Union Budget है 2023 जो पेश किया गया है, तो इन्होंने कहा है कि इस बार जो करंट ईयर का इकोनॉमिक ग्रोथ है ना, इसको इन्होंने एस्टिमेट किया है कितने परसेंट, तो कितने परसेंट एस्टिमेट किया है? सो ऑप्शन सी यानी कि 7%। ठीक है, सबका साथ रहेगा तो विकास रहेगा, बोलते हैं ना ये सबका साथ सबका विकास। सो कितना इन्होंने कहा है कि इकोनॉमिक ग्रोथ रहने का अनुमान लगाया है, एस्टिमेट दिया है 7% का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है fifth, what is the maximum deposit limit for senior citizen saving scheme will be enhance from. तो देखिए जो सीनियर सिटीजन की जो स्कीम है उनसे रिलेटेड कितने पैसे को बढ़ा दिया गया है, तो देखिए कितना बढ़ाया है, कैसे हमने याद रखा था, दो गुना कर दिया, तो दो गुना कर दिया, देखिए 15 से 30 लाख कर। सो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option C 15 lakh to 30 lakh. Next question is the outlay for Pradhan Mantri Awas Yojana is being enhanced by 66% to over. Okay, so देखिए जो प्रधानमंत्री आवास योजना है उसको बढ़ा दिया गया है 66% से टू ओवर। कितना बढ़ाया है? तो कितना बढ़ाया गया है? तो देखिए ध्यान रखना है आपको, प्रधानमंत्री आवास तो कितने साल तक हम लोग जी जाएंगे? सो 79,000 करोड़। तो देखिए इसमें भी अप्रॉक्स दे रखा है 79,000 करोड़ रुपए। ओके, तो ध्यान रखना है आपको। सेवन क्वेश्चन है, what is the rate of tax for income tax slab between the income of rupees 3 lakh to rupees 6 lakh for assessment year 2003-2024।
Okay, सो 2023-24 में जो Budget है इसके अकॉर्डिंग 3 लाख से 6 लाख की जिसकी इनकम होगी वो कितना टैक्स पे करेगा। तो देखिए 3 से 6 लाख, ओके, 3 तो हमारा बिल्कुल नील था, तो 3 से 6 लाख यानी कि पहला किससे शुरू था, 5%, तो ईजिली क्या हो जाएगा 5%, ठीक है। ऐसी हमने 3 की टेबल पढ़ दी तो हमें बाकी के भी याद हो जाएंगे। नेक्स्ट है what is the capital outlay has been provided for the railways in the union budget 2023-24। Okay, तो रेलवेज के लिए कितना Budget रखा गया है, तो कितना Budget रखा गया है, 2-4 लोग तो सिर्फ जाएंगे नहीं, सो ऑप्शन बी यानी कि 2.40 लाख करोड़। ओके, सो ध्यान रखना है आपको। क्वेश्चन नाइन्थ है, देखिए finance minister Nirmala Sitharaman presented union budget on February 1 2023। In the 2023 budget speech Sitharaman spoke for, okay, तो उन्होंने कितने घंटे तक बोलती रही वो Budget से रिलेटेड, तो कितने घंटे तक, 1 आवर 25 मिनट। ओके, तो आपको बस पढ़ लेना है, मे बी ये क्वेश्चन पूछ ले बट ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, बट लेकिन आप पढ़ लीजिए, ठीक है। तो 1 आवर एंड 25 मिनट्स, राइट। नेक्स्ट है देखिए, in which year finance minister Nirmala Sitharaman replace the budget briefcase with the traditional बही खाता, यानी कि वही खाता having the national emblem. Okay, तो किस साल जो फाइनेंस मिनिस्टर थी उन्होंने जो है रिप्लेस कर दिया था Budget के ब्रीफ केस को किसके के साथ, यानी कि किसके साथ उन्होंने रिप्लेस किया था वही खाता को, तो किसके साथ किया था, कौन से सन में, तो कौन से सन में किया था, 2019, यानी कि option E. Okay, next question is the centre has pegged the fiscal deficit dash of GDP for financial year 2024। अब फाइनेंशियल ईयर जो है 2024, इसके लिए जो फिस्कल डेफिशिट है गवर्नमेंट ने कितना माना है, ओके, कितना इन्होंने कहा है कि हम इतना कर लेंगे, तो कितना, यानी कि कितना था 5.9, सो 5.9 परसेंटेज। ओके, नेक्स्ट है the defence budget was increase to dash crore for 2003-2024 from last year's allocation of rupees 5.25 lakh crore. तो देखिए पिछले साल का कितना था, 5.25 लाख करोड़ था, इस बार कितना कर दिया गया है, तो देखिए कितना कर दिया गया है। देखिए इतने सारे ऑप्शन है बिल्कुल आसपास से, क्योंकि डिफेंस पे बहुत ज़्यादा काम चल रहा है। ओके, डिफेंस को आगे प्रमोट करने के लिए ओके कुछ ना कुछ होता ही रहता है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। तो डिफेंस का हमने कैसे याद रखा था, डिफेंस वाले टेरर को नो यानी कि घुसने नहीं देते, तो नो कैसे बनेगा, फाइव प्लस फोर से और बीच में no, so 5.94, so option A हो जाएगा correct answer. Next eleventh question, next question, PM Pranam will be launch to reduce the use of. अब पीएम प्रणम जो है ये लॉन्च किया गया है to reduce the use of, तो किसका जो है रिड्यूस को कम करने के लिए। तो देखिए मैंने आपको बताया था पीएम प्रणम जो है किससे रिलेटेड है, गोवर्धन स्कीम से। गोवर्धन स्कीम किससे रिलेटेड है, केमिकल फर्टिलाइजर से रिलेटेड है ये। ओके, सो आपको ध्यान रखना है, ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है according to which article of the Indian constitution the union budget of a year is referred to as annual financial statement. बहुत इजी, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी कि article 112, so option D is the correct answer. हमने इसे कैसे याद रखा था, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो स्टेटमेंट हम भी निकालते हैं ना एनुअल, तो एक साल में बारह महीने, so financial statement one hundred twelve. Okay, next question is, हर साल Budget किस तारीख को पेश किया जाता है? On which date the budget is presented every year, किस दिन को प्रेजेंट किया जाता है? ओके, सो फर्स्ट फरवरी को प्रेजेंट किया जाता है हर साल के, सो ध्यान रखना है आपको। Okay, option C is the correct answer, right. Next is, इनमें से कौन सी वस्तु सस्ती नहीं है? Which of these items has not become cheaper. तो इनमें से कौन सी आइटम जो है सस्ता नहीं हुआ है? तो देखिए कुछ चीज़ें सस्ती हुई होंगी, कुछ चीज़ें महंगी हुई होंगी, तो अकॉर्डिंग टू दिस ऑप्शन कौन सी चीज़ सस्ती नहीं हुई है? तो देखिए कौन सी चीज़ सस्ती नहीं होती जल्दी? Cigarette. Okay, okay, so option B is the correct answer. Next question is, किस वर्ष रेल Budget को आम Budget के साथ मिला दिया गया था? तो देखिए in which year rail budget was merge with the general budget. तो देखिए पहले रेल Budget अलग से पेश होता था, बट अब मर्ज कर दिया गया है। ओके, तो कौन से सन में मर्ज किया गया था? सो ऑप्शन बी यानी कि दो हज़ार सत्रह में। Okay, next question is, mission to eliminate sickle cell anaemia by dash will be launch. तो हमने पढ़ा था ना अभी पीछे sickle cell anaemia health sector में। ओके, तो इसको एलिमिनेट करने का टारगेट कब तक रखा गया है? तो आपको ध्यान रखना है ऑप्शन बी यानी कि टू थाउजेंड सेवेंटी। ओके, तो सिकल सेल एनीमिया जो है इसको एलिमिनेट करने का टारगेट रखा है गवर्नमेंट ने दो हज़ार सत्तर तक। Okay, Then, uh, next question is, in budget 2023-24 Shri Anna has been referred to which crop? अब श्री अन्ना कौन से क्रॉप को रिफर किया गया है? तो देखिए कौन सा क्रॉप? माइलेट यानी कि बाजरा। So option C is the correct answer. Next question is, government will launch the Pradhan Mantri PVTG programme for development and upliftment of. Okay, so government जो है वो लॉन्च करने वाली है प्रधानमंत्री पीवीटीजी प्रोग्राम। तो देखिए टी यानी कि टी फॉर ट्राइबल, ठीक है, तो आपको ट्रांसजेंडर नहीं याद रखना है। तो हमने पढ़ा था ना कि ट्राइबल ग्रुप्स के लिए पीवीटीजी प्रोग्राम जो है उनके डेवलपमेंट के लिए, उनको अपलिफ्ट करने के लिए गवर्नमेंट ये लॉन्च करने वाली है। सो ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, यानी कि ट्राइबल ग्रुप। ओके, और स्कूल्स भी बनाए जाएंगे, एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल्स भी, ठीक है। ओके, सो Budget 2023-24 से रिलेटेड जितने भी IMPORTANT POINTS थे वो हमने पढ़ लिया है, एंड आई होप आप लोग को याद और समझ भी आ गया होगा। जो भी IMPORTANT POINTS हैं ओके वो हमने क्वेश्चन के थ्रू भी कवर कर लिया है, जो आपको ध्यान रखने हैं, और बाकी मैंने थ्योरी में भी आपको बता दिया है कि ये ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राइट। सो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा। तो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.